कि यह गाइस मैं क्यूबिंग गूरू और आज की वीडियो में आपको कुछ आवरचा 50-60 दिखाऊंगा कुछ क्यूब पे जिनमें तीन फ्लेक्शिक क्यूब है जो कि गया नेक्सिस डबलो अर्म और टेंग्जून एंड एक बजट क्यूब जो कि मेलांग का नॉन मेंग्रि हो गया तो वह भी कपी स्मूध हो गया और मेलंग मैंने इसलिए लिया था कि आपको बता चले कि क्यूब के फ्लैक्शिप और बजट होने से आपके सॉल में कितना डिफ्रेंस आ जाता है तो यह सबी स्वाल मैंने कंटिनियूसलि लिये और इसमें बहुत सारे मेशा भी हुए कॉनर ट्विस भी मिले मुझे गैन एक्सेस डबलो रम टेंग्यून में मुझे कुछ कॉर्णेटिस नहीं मिला सिर्फ मेलांग में कॉर्णेटिस मिला क्योंकि वो अंस्टेबल था नॉन्मेटिक था और उसको मैंने ज्यादा लूप भी नहीं किया था डबलो रम में मुझे थोड़ी से लॉक अप मिले लेकिन इसका फिल काफी अच्छा था बहुत ही स्मूथ था और टेंग्यून एक्सेस बहुत ही अच्छा क्यूब था बहुत ही अच्छे सॉल मिले लेकिन सबसे ज़ला मैं सब मुझे टेंकियून में हुए मैं कुछ जगह पर गलत पीर ले ले या फिर वह लेल कर दिया इसके वज़े मुझे 22-25 का सौल मिला और गैन एकसे में मुझे सबसे खराब सौल मिले मुझे बहुत ही खराब आवरेज मिला क्योंकि यो बहुत ही लॉक ओफ हो रहा था बहुत सारे कैचेस थे उसमें तो इसा भी मैं रियू जल्दी अपलोड करूँगा और अघ्ष गारेज में उसरीर में कुछ अगर आप करना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट सेक्षिश में बढ़ेज में जारूआइड करूँगा और आपके कुछ डाव टोग क्यूब करिदने के बारे में तो आप मुझे कमेंट सेक्षिय में पूछ सकते हो मैं आपको अच्छे से चप क्यूब सजेक्ट करूँगा MJC Elite मैंने इसलिए नहीं लिया क्योंकि वो मेरे पास नहीं था तो नंबर स्वंग का अइजक्ष चलाने इसलिए 15.42 ऑला में लाउंग सेट 50.09 जूब तो कसमें अच्छा जो क्यूब सबकार है सतीने इसलिए 16 मकल सुर्ण 10 ग Hehe आप चलाव